नमस्कार तो कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करूंगा सभी लोग अच्छे होंगे। तो इस वीडियो में बात करेंगे हम लोग यहाँ पे Pro Kabaddi के मैच नंबर 69 के बारे में, जो कि होगा आज के दिन का दूसरा मुकाबला। ये मुकाबला friends Bengal Warriors versus UP Yoddha के बीच में खेला जाएगा। तो इसके हम लोग बात करने वाले हैं। लेकिन सबसे पहले आप सभी लोगों को बता दूं कि हमारी वीडियो में टॉप टेन गिव विनर रहते हैं, यानी कि जो दस बंदे सबसे पहले वीडियो को लाइक और कमेंट करते हैं उनको हमारी तरफ से गिव प्राइज दिया जाता। तो अगर आप लोग पहली बार चैनल तक आए हो, गिव में पार्टिसिपेट करके विनर बनना चाह रहे हो, तो फ्रेंड्स आपको क्या करना, चैनल को सब्सक्राइब करके आपको बेल आइकन को ऑल पे सेट कर लेना। इससे क्या होगा, जैसे हम लोग वीडियो यहाँ पे डालेंगे तो वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंचेगा और आप लोग इजीली यहाँ पे आके विनर बन पाओगे। इसके अलावा फ्रेंड्स हम लोग यहाँ पे बात करेंगे पॉइंट्स टेबल की, एक एक प्लेयर का स्टैट्स और पोजीशन में आपको यहाँ पे काफी डिटेल में बताने वाला हूँ। इसके अलावा फ्रेंड्स जो सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट इस वीडियो का रहेगा कि प्लेयर बैटल आपको आज के मुकाबले में किस तरीके से देखने को मिलेगा, यानी कि कौन से डिफेंडर को कौन सा रेडर यहाँ पे आउट करेगा या फिर कौन सा रेडर फ्रेंड्स किस डिफेंडर पर यहाँ पे भारी पड़ेगा, इसके बारे में हम लोग यहाँ पे काफी डीपली जानेंगे। तो आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट है कि आप लोग वीडियो को लास्ट तक जरूर से वॉच करना। वीडियो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट और छोटा सा रहेगा, तो वीडियो को आप लोग लास्ट तक जरूर से वॉच करना। वीडियो पसंद आएगा तो लास्ट में जाकर एक लाइक आप लोग वीडियो को जरूर से कर देना। तो चलिए सिंपली हम लोग यहाँ पे वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले फ्रेंड्स हम लोग यहाँ पे बात करेंगे पॉइंट्स टेबल की। तो फ्रेंड्स पॉइंट्स टेबल में अगर आप लोग यहाँ पे देखो, जो बंगाल वॉरियर्स की टीम है ना, वो चौथे पोजीशन पर यहाँ पे चल रही है, ठीक है। अभी तक टोटल फ्रेंड्स बंगाल वॉरियर्स ने बारह मुकाबले खेले, जिसमें से छह मुकाबले इन्होंने विन किए, पांच मुकाबले हारे और एक मुकाबला यहाँ पे टाई रहा है, यानी कि परफॉर्मेंस इनका लगभग फिफ्टी परसेंट के आसपास यहाँ पे अच्छा रहा है, ठीक है। वहीं हम लोग यहाँ पे बात करें फ्रेंड्स यहाँ पे यूपी योद्धा की, जो कि प्रदीप नरवाल की टीम है। इन्होंने अभी तक फ्रेंड्स टोटल यहाँ पे ग्यारह मुकाबले खेले, चार मुकाबले जीते हैं, चार मुकाबले इन्होंने हारे हैं और तीन मुकाबले इनके टाई रहे, यानी कि इनका परफॉर्मेंस भी देखोगे तो यहाँ पे लगभग एवरेज सा रहा है, ठीक है। अब हम लोग यहाँ पे और डिटेल में जानेंगे जब हम लोग यहाँ पे प्लेयर वाइज एनालिसिस करेंगे, उसके बेस पे हम लोग यहाँ पे एनालिसिस कर पाएंगे कि किस टीम के यहाँ पे विन करने के चांस ज्यादा हैं, ठीक है। तो चलिए फ्रेंड्स हम लोग यहाँ पे आप प्लेयर वाइज एनालिसिस करते हैं, लेकिन इससे पहले कि हम लोग यहाँ पे प्लेयर वाइज एनालिसिस करें, आप सभी लोगों को एक कमाल की एप्लीकेशन के बारे में यहाँ पे बताना चाहूंगा, जो कि कबड्डी के लिए बहुत ही स्पेशल एप्लीकेशन है। एप्लीकेशन का नाम है friends eleven challenger application. Kabaddi के लिए क्यों ये स्पेशल है, क्योंकि यहाँ पे आपको कबड्डी में पहली चीज है कि दो मिनट का एक्स्ट्रा टाइम आपके पास रहता है, ठीक है। और आप लोगों ने एक चीज सुनी होगी, टाइम is money, तो ये चीज यहाँ पे पूरी तरह से आप लोग एप्लीकेबल मान सकते हो, ठीक है। दो मिनट आपके पास एक्स्ट्रा रहेंगे, यानी कि कोई लास्ट का चेंजेस रहता है ना फ्रेंड्स, उसे आप लोग यहाँ पे इजीली कर सकते हो, ठीक है। कोई प्लेयर अगर स्टार्टिंग में ही सब्स्टिट्यूट हो जाता तो उसे भी आप लोग यहाँ पे आके इजीली रिप्लेस कर पाओगे, क्योंकि आपके पास यहाँ पे दो मिनट का एक्स्ट्रा टाइम है, ठीक है। कहीं पे अगर आप लोग टीम नहीं लगा पाए हो जैसे ड्रीम वन या फिर अदर एप्लीकेशन के ऊपर, तो यहाँ पे आके आप लोग इजीली टीम लगा सकते हो, ठीक है। दूसरा आपको यहाँ पे कबड्डी में क्या फायदा मिलेगा, आपको कोई भी क्रेडिट का इशू नहीं आने वाला, आप लोग किसी भी प्लेयर को यहाँ पे इजीली ले पाओगे, क्रेडिट का बिल्कुल यहाँ पे जीरो इशू आपको मिलेगा, ठीक है। तो इसकी वजह से क्या होगा कि जब क्रेडिट का इशू नहीं आएगा तो आपकी टीम अच्छी बनेगी और आप लोग अच्छा खासा विन करोगे। नाइंटी परसेंट से ऊपर ऐसे कबड्डी के मुकाबले होते हैं ड्रीम के ऊपर जहां पे आपको हाईली क्रेडिट का इशू फेस करना पड़ता है, जिसकी वजह से आपकी टीम अच्छी नहीं बनती और आप लोग हार जाते हो। एक बार ट्राई करिए इलेवन चैलेंजर एप्लीकेशन के ऊपर, लिंक आपको वीडियो के नीचे फर्स्ट कमेंट में पिन किया मिल जाएगा, वहां से डाउनलोड करने पे आपको हंड्रेड रुपीज का यहाँ पे welcome bonus मिल जाएगा। फर्स्ट डिपॉजिट में हंड्रेड परसेंट कैश बोनस भी है, तो जल्दी से जाइए डाउनलोड कीजिए और कबड्डी को एक बार यहाँ पे खेल के देखिए। एंट्री फीस भी बहुत कम आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी as compare to other application, यानी कि सिर्फ यहाँ पे खेलोगे भी ना तो दिन के हज़ार से दो हज़ार रुपये आपके सिर्फ खेल के ही यहाँ पे बच जाएंगे, ठीक है। तो एक बार ट्राई करना कबड्डी, डेफिनेटली आपको बहुत अच्छी एप्लीकेशन लगने वाली है, ठीक है। अब बात करेंगे फ्रेंड्स हम लोग यहाँ पे यहाँ पे दोनों टीमों का स्टार्टिंग सेवन की। बंगाल वॉरियर्स की तरफ से हम लोग यहाँ पे बात करेंगे, लास्ट का मैच काफी अच्छा गया था। मनिंदर सिंह की बात करूंगा, लास्ट का यहाँ पे आठ रेड पॉइंट एक टैकल पॉइंट था, इससे पहले दस रेड पॉइंट, इससे पहले सत्रह रेड पॉइंट, ग्यारह बारह तेरह, ठीक है। इस तरीके से देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे सिर्फ तीन ही मुकाबले अभी तक ऐसे गए जहाँ पे मनिंदर का सुपर टेन कंप्लीट नहीं हुआ। कल भी यहाँ पे सिर्फ दो रेड पॉइंट से चूक गए थे यहाँ पे बेंगलुरु बुल्स के सामने, ठीक है। और आपको पता है बेंगलुरु बुल्स के साथ इनकी जो जीत थी ना, थोड़ा सा लक भी यहाँ पे बंगाल वॉरियर्स का इनके फेवर में था, इस वजह से इन्होंने यहाँ पे जो लास्ट कल का मुकाबला था इसे काफी शानदार तरीके से विन किया, ठीक है। इनका साथ यहाँ पे देंगे फ्रेंड्स कौन, यहाँ पे सुकेश हेगड़े। सुकेश हेगड़े की बात करूंगा, एक लेफ्ट रेडर है फ्रेंड्स। और बात करूंगा लास्ट का मुकाबला जो कल का हुआ था, इसमें इनका परफॉर्मेंस थोड़ा सा अच्छा था, जहां पे सात रेड पॉइंट ये बंदा लेके आया था, जहां पे मनिंदर नहीं चल पा रहे थे, सुकेश हेगड़े ने अच्छा परफॉर्मेंस दिखाया था। इससे पहले भी पांच रेड पॉइंट कर चुके हैं और एक बार यहाँ पे नौ रेड पॉइंट भी इस सीजन में कर चुके हैं, ठीक है। मनिंदर सिंह की बात करूँ, ये राइट रेडर है, तो कॉम्बिनेशन काफी अच्छा है इनके पास, एक लेफ्ट रेडर है एक राइट रेडर है, यानी कि जब यहाँ पे आप लोग देखोगे मनिंदर नहीं चलेंगे तब सुकेश हेगड़े को ये टीम यूज कर सकती है, ठीक है। एज ए थर्ड रेडर के तौर पर आप खेलना यहाँ पे मोहम्मद इस्माइल नबी बख्श, लास्ट का मैच गया थोड़ा सा अच्छा गया था, फॉर्म में थोड़ा सा कमबैक करने की कोशिश की, पांच रेड पॉइंट एक टैकल था कल के मुकाबले में। इससे पहले परफॉर्मेंस दो तीन मैचों में काफी ज्यादा बेकार था, एक रेड पॉइंट दो टैकल दो रेड पॉइंट चार टैकल चार रेड पॉइंट, तो इस तरीके से फ्रेंड्स इनका परफॉर्मेंस है। लेकिन स्टार्टिंग में आप लोगों ने देखा बहुत अच्छे तरीके से यहाँ पे नबी बख्श परफॉर्म कर रहे थे, ठीक है। देखिए आठ रेड पॉइंट तीन टैकल तीन रेड पॉइंट एक टैकल पांच रेड पॉइंट तीन टैकल सात रेड पॉइंट दो टैकल, इस तरीके से यहाँ पे नबी बख्श का परफॉर्मेंस चला था। लेकिन लास्ट के कुछ मैचों से हम लोग देख रहे थे कि नबी बख्श यहाँ पे फॉर्म में नहीं है, लेकिन कल के मुकाबले में इन्होंने यहाँ पे कम बैक किया अपनी फॉर्म में, थोड़ा सा अच्छा परफॉर्मेंस इन्होंने दिखाया, जहां पे पांच रेड पॉइंट एक, एक टैकल इनका था, ठीक है। ये भी एक राइट रेडर है, तो ध्यान रखना यहाँ पे जो फ्रेंड्स यहाँ पे बंगाल वॉरियर्स की रेड रहेगी ना, लगभग सेवेंटी एट्टी परसेंट रेड यहाँ पे राइट से होने वाली, क्योंकि दोनों के दोनों जो मेन रेडर है यहाँ पे मनिंदर और यहाँ पे नबी बख्श, ये राइट से रेड करते हैं, ठीक है। अभी हम लोग आगे प्लेयर बैटल को देखेंगे, फिर समझेंगे कि किस तरीके से यहाँ पे यहाँ पे दोनों के दोनों हमारे लिए इंपॉर्टेंट होने वाले, ठीक है। फिर बात करें फ्रेंड्स यहाँ पे रन सिंह जो कि लेफ्ट कॉर्नर पे खेले, लास्ट के मैच अभी दो टैकल पॉइंट थे, इससे पहले चार टैकल पॉइंट, दो टैकल पॉइंट, पांच टैकल पॉइंट। तो रन सिंह जब से टीम से जुड़े फ्रेंड्स काफी तगड़ा यहाँ पे परफॉर्म कर रहे हैं। आप लोग इनका बैक होल्ड वगैरह देखते होंगे, काफी तगड़े तरीके से यहाँ पे बैक होल्ड करते हैं रन सिंह। और आप लोग देखोगे फ्रेंड्स इस टीम से जब से जुड़े हैं ना तब से सबसे कंसिस्टेंट और मोस्ट वैल्यूएबल प्लेयर यहाँ पे डिफेंस में बन चुके हैं, ठीक है। फिर अमित की बात करें जो कि फ्रेंड्स यहाँ पे लेफ्ट कवर से खेलेंगे, लास्ट के मैच में इनके भी दो टैकल पॉइंट, इससे पहले दो, इससे पहले तीन टैकल पॉइंट, चार टैकल पॉइंट, एक सुपर टैकल, दो बार अपना हाई फाइव भी कंप्लीट अमित यहाँ पे कंप्लीट कर चुके हैं। तो अमित भी आप लोगों के लिए थोड़ा सा इंपॉर्टेंट यहाँ पे होने वाले हैं, ठीक है। फिर यहाँ पे अबोजर मेघानी की बात करूंगा, लास्ट का मैच गया था जो कल का, इसमें तीन टैकल पॉइंट यहाँ पे अबोजर मेघानी के थे। इससे पहले एक टैकल पॉइंट, तीन टैकल पॉइंट, एक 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 सुपर टैकल, दो टैकल पॉइंट, दो टैकल पॉइंट, तीन टैकल पॉइंट। तो परफॉर्मेंस यहाँ पे अबोजर मेघानी का भी काफी अच्छा रहा और राइट कॉर्नर से काफी तगड़ा एंकल होल्ड वगैरह कर लेते हैं, तो इनको भी आप लोग यहाँ पे डेफिनेटली अपनी टीम में ट्राई करके चलिए, ठीक है। फिर यहाँ पे तुंगा दुराई को टीम यहाँ पे खिलाड़ी राइट कवर के तौर पर यहाँ पे जे दर्शन की जगह पे, लास्ट के मैच में यहाँ पे एक टैकल पॉइंट इनका था, इससे पहले भी एक टैकल पॉइंट, तो ठीक ठाक प्लेयर है, कुछ खास नहीं कहूंगा इनको। ग्रैंड के ऊपर ट्राई करना चाहो कर सकते हैं, स्मॉल लीग में इनसे दूरी बना के आपको चलनी है, ठीक है।
यूपी योद्धा की तरफ से चलेंगे तो फ्रेंड्स यहाँ पे पहला नाम आएगा प्रदीप नरवाल को, जो कि एक लेफ्ट रेडर है। लास्ट के दो मैचों से अपना सुपर टेन लगातार कंप्लीट कर रहे हैं। इससे पहले आपको पता थोड़ा सा फॉर्म से भटके थे, छह रेड पॉइंट जीरो, नौ रेड पॉइंट, छह रेड पॉइंट, चार रेड पॉइंट, ग्यारह रेड पॉइंट, तीन रेड पॉइंट, बारह ग्यारह, तो कुछ इस तरीके से इनका परफॉर्मेंस इस सीजन में हमें देखने को मिला। यानी कि वो प्रदीप नरवाल अब ये नहीं रहे। आप लोगों ने देखा थोड़ा सा वेट भी इनका ज्यादा हो गया, जिस वजह से फुटवर्क वगैरह और ईजिली ये बंदों को टैकल करने देते खुद को, ठीक है। अगर आप लोग लाइव मैच देखते होंगे तो ये चीज आपको पता होगी। तो प्रदीप नरवाल को मैं कहूंगा कि आप लोग कैप्टन तो मत रखना, लेकिन वाइस कैप्टन आप लोग रख सकते हो, ठीक है। गेम चेंजर टाइप का प्लेयर, काफी बड़ा नाम है, तो कम बैक कर सकता है अपनी फॉर्म में, लेकिन थोड़ा सा इस सीजन हम लोगों ने ना प्रदीप नरवाल का वो फॉर्म नहीं देखा, इसलिए आपको कहूंगा कि ज्यादा से ज्यादा कोशिश करिए ग्रैंड लीग के ऊपर फोकस करिए, ठीक है। इस टीम की तरफ से आपको फोकस करना है स्मॉल लीग में किसकी तरफ, सुरेंद्र गिल की तरफ, जो कि एक राइट रेडर है। और बात करूंगा इसके परफॉर्मेंस की तो फ्रेंड्स काफी अच्छे तरीके से यहाँ पे परफॉर्म करा जब यहाँ पे प्रदीप नरवाल नहीं चल पा रहे, तो सुरेंद्र गिल यहाँ पे डिफेंस से भी और रेड से भी अच्छे खासे पॉइंट लेकर आए। लास्ट का मैच आपको याद होगा इक्कीस रेड पॉइंट इस बंदे के थे, ठीक है, जिसमें से उन्नीस रेस टच है, तो आप लोग समझ सकते हो कितना इंपॉर्टेंट होने वाला है। इससे पहले भी सात रेड पॉइंट, तेरह रेड पॉइंट एक टैकल, तीन रेड पॉइंट एक सुपर टैकल, आठ रेड पॉइंट एक टैकल, तो देख सकते हो परफॉर्मेंस काफी ज्यादा कंसिस्टेंट यहाँ पे सुरेंद्र गिल का चल रहा है और कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए भी काफी शानदार चॉइस इस बॉल लीग के लिए होने वाला है, ठीक है। फिर यहाँ पे बात करेंगे एज ए थर्ड रेडर के तौर पे जो खेले श्रीकांत यादव, ये भी एक लेफ्ट रेडर है, तो आप लोग मान सकते हो दो इनके पास यहाँ पे जो मेन रेडर है वो लेफ्ट रेडर है, प्रदीप नरवाल और यहाँ पे श्रीकांत यादव, ठीक है। तो मान सकते हो यहाँ पे फिफ्टी सिक्सटी परसेंट के अराउंड जो रेड रहेगी वो लेफ्ट से चलेगी यहाँ पे यूपी योद्धा की भी। तो लास्ट का मैच जो श्रीकांत यादव का गया तीन रेड पॉइंट थे, इससे पहले पांच रेड पॉइंट एक सुपर टैकल, इससे पहले पांच रेड पॉइंट, इससे पहले बहुत अच्छा परफॉर्मेंस एक मैच किया था जहां पे बारह रेड पॉइंट थे और दो टैकल पॉइंट थे, एक सुपर टैकल भी था, ठीक है। तो कभी भी ये गेम चेंजर टाइप का प्लेयर हो सकता है, तो ग्रैंड लीग के ऊपर थोड़ा सा ट्राई करिए, स्मॉल लीग में दूरी बना सकते हो आप लोग, ठीक है। बात करेंगे इसके डिफेंस की, लेफ्ट कॉर्नर पे आपको यहाँ पे मिलेंगे सुमित। लास्ट के मैच में कोई भी टैकल पॉइंट नहीं था, लेकिन इससे पहले फॉर्म सुमित का काफी गजब का चल रहा था, चार चार टैकल पॉइंट, पांच पांच टैकल पॉइंट बंदा लेके आ रहा था, एक बार छह टैकल पॉइंट भी ला चुका, तो आप लोग मान सकते हो कि यहाँ पे सुमित आप लोग के लिए काफी इंपॉर्टेंट होने वाले हैं, ठीक है। इसके लिए फ्रेंड्स यहाँ पे आप लोग देखोगे लेफ्ट कवर से आपको मिलेंगे यहाँ पे शुभम कुमार, जिन्होंने लास्ट के यहाँ पे दो टैकल पॉइंट किए थे। इससे पहले परफॉर्मेंस देखोगे तो इनका भी एवरेज ही रहा तीन दो इस एक, इस तरीके से इनके टैकल पॉइंट रहते हैं, तो ठीक ठाक प्लेयर आप लोग कह सकते हो, ये नहीं कहूंगा कि बहुत अच्छे हैं, लेकिन एवरेज परफॉर्मेंस आपको दो से तीन टैकल पॉइंट लाके दे सकते हैं, ठीक है। नितेश की बात करूंगा, बहुत अच्छी फॉर्म में अभी चल रहा है। लास्ट के मैच में आप लोगों ने देखा यहाँ पे फ्रेंड्स चार टैकल पॉइंट थे, राइट कॉर्नर से डिफेंस करते, इससे पहले भी पांच टैकल पॉइंट, दो सुपर टैकल, यानी कि सात टैकल पॉइंट बंदा एक ही मैच में ले चुका है, ठीक है। तो काफी अच्छी फॉर्म में गुजर रहे लास्ट के तीन चार मैचों से, तो इनको लेना तो आपको डेफिनेटली बनना है स्मॉल लीग में, ठीक है। फिर यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे आशु सिंह है जो कि राइट कवर से खेलेंगे, इनका परफॉर्मेंस भी लास्ट के कुछ मैचों से काफी शानदार फॉर्म में चल रहे हैं और काफी बड़ा नाम है आशु सिंह, तो इनको भी आप लोग लेके चलिए। राइट कवर से तगड़ा यहाँ पे जो डबल डबल थाई होल्ड वगैरह होता है ना, उसे काफी तगड़े तरीके से कर लेते हैं, ठीक है। Chain tackle, double thigh hold वगैरह और सिंह यहाँ पे देखोगे ब्लॉक वगैरह काफी अच्छे तरीके से आशु सिंह भी कर लेते हैं, ठीक है। अब हम लोग यहाँ पे देखेंगे फ्रेंड्स यहाँ पे क्या प्लेयर बैटल को, ठीक है। सबसे पहले तो फ्रेंड्स बंगाल वॉरियर्स की तरफ से आप लोग देखोगे 70 से 80 परसेंट जो रेड रहेगी इनके राइट से रहेगी, जहां पे मनिंदर और नबी बख्श राइट से रेड करेंगे तो इनके सामने कौन आएगा, यूपी योद्धा का लेफ्ट साइड, ठीक है। तो यूपी योद्धा के लेफ्ट साइड में फ्रेंड्स आपको पहला नाम कौन सा दिखेगा, सुनील का आपको दिखेगा, ठीक है। तो सुनील को आज टैकल पॉइंट मिल सकते हैं क्योंकि दोनों के दोनों जो रेडर है ना बंगाल वॉरियर्स के, वो राइट से रेड करेंगे, वो जाएंगे सुनील के सामने, सुनील रहेंगे लेफ्ट कॉर्नर पे। तो आपको मैं पहले समझा देता हूँ। तो फ्रेंड जो राइट रेडर रहता है ना वो जाएगा इधर से राइट साइड से, ठीक है। तो इसके सामने कौन आएगा, सामने वाली टीम का लेफ्ट कॉर्नर आएगा, फिर लेफ्ट कवर आएगा, फिर राइट कवर आएगा, ठीक है। इन तीनों को सबसे ज्यादा एडवांटेज रहता है, जिसमें से लेफ्ट कॉर्नर को सबसे ज्यादा एडवांटेज रहेगा, उसके बाद लेफ्ट कवर को रहेगा। अगर प्लेयर राइट से लेफ्ट को रेड करेगा तब वो राइट कवर के पास जाएगा सामने वाली टीम के, और ये यहाँ पे डबल थाई होल्ड वगैरह कर सकता है, ठीक है। तो I hope आप लोग ये चीज समझ चुके होंगे। तो सुमित को सबसे ज्यादा एडवांटेज रहेगा, उसके बाद लेफ्ट कवर पे शुभम को रहता है। शुभम थोड़ा सा फॉर्म में नहीं है तो मैं कहूंगा शुभम को शिकार कर सकते हैं मनिंदर जैसे खासकर रेडर जो कि काफी अच्छी फॉर्म में चले, तो यहाँ पे शुभम को इजीली शिकार कर सकते हैं। राइट कवर से देखोगे आशु सिंह है जो कि काफी एक्सपीरियंस है, तो ये डबल थाई होल्ड वगैरह कर सकते हैं नबी बख्श और यहाँ पे मनिंदर को, ठीक है ना। मनिंदर के सामने तो थोड़ा सा दिक्कत आएगी इनको, लेकिन नबी बख्श को इजीली यहाँ पे डबल थाई होल्ड वगैरह आशु सिंह कर सकते हैं, ठीक है। अब एक जो इनके पास एकमात्र रेडर है जो कि बहुत कम मेरे हिसाब से रेड करने वाला, सुकेश हेगड़े, ठीक है। फॉर्म भी कुछ खास नहीं चली, लास्ट के दो मैच से थोड़ा सा अच्छी फॉर्म में दिखे सुकेश हेगड़े। तो ये है लेफ्ट रेडर, तो ये जाएंगे राइट साइड पे। राइट साइड में ये किसके सामने जाएंगे फ्रेंड्स, नितेश के सामने ये जाएंगे, ठीक है। तो नितेश के सामने से पॉइंट निकालना बहुत टफ होगा क्योंकि नितेश पहले ही बहुत अच्छी फॉर्म में चले, देख सकते हो चार टैकल पॉइंट, दो, पांच टैकल पॉइंट, तीन टैकल पॉइंट, इस तरीके से यहाँ पे नितेश का फॉर्म चला। लास्ट सेकंड में तो यहाँ पे देख सकते हो आप लोग सात टैकल पॉइंट बंदे के थे, जिसमें से दो सुपर टैकल भी इनके इंक्लूड है, ठीक है। तो यहाँ पे काफी दिक्कत आने वाली सुकेश हेगड़े को, वैसी फॉर्म इनका अच्छा नहीं चला। राइट कवर से इनका साथ देंगे आंसू, आंसू से थोड़ा सा बचना पड़ेगा। और आप लोग देखोगे दोनों को दोनों काफी जबरदस्त है आंसू और नितेश, तो इनके सामने यार सुकेश हेगड़े पूरी तरह से मेरे हिसाब से फ्लॉप हो सकते हैं आज के मैच में, ठीक है। अब बात करेंगे यहाँ पे यूपी योद्धा की तरफ से जो इनके रेडर है, पहले इनके दो मेन रेडर देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे प्रदीप नरवाल और यहाँ पे श्रीकांत यादव, दोनों के दोनों लेफ्ट रेडर है और मेरे हिसाब से फिफ्टी सिक्सटी परसेंट ये दोनों के दोनों रेड करेंगे, ठीक है। बाकी जो फोर्टी फिफ्टी परसेंट रेड है वो यहाँ पे सुरेंद्र गिल चलेंगे। तो पहले हम लोग लेफ्ट रेडर को देखते हैं, यानी कि प्रदीप नरवाल और यहाँ पे श्रीकांत यादव को हम लोग यहाँ पे लेके चलते हैं। ये जाएंगे फ्रेंड्स राइट साइड पे सामने वाली टीम के, तो राइट साइड पे कौन है, स्ट्रॉन्ग मैन अबोजर मेघानी, ठीक है। थोड़ा सा फोकस करना आज के मैच अबोजर मेघानी के पास, क्योंकि ये बहुत तगड़ा यहाँ पे बैक होल्ड, एंकल होल्ड वगैरह कर लेते हैं। और यहाँ पे देखोगे तो फ्रेंड्स यहाँ पे प्रदीप नरवाल वैसी फॉर्म में नहीं चल रहे और यहाँ पे श्रीकांत यादव भी उतनी अच्छी फॉर्म में नहीं है, तो यहाँ पे काफी ज्यादा पॉइंट मिलने के चांसेस मुझे लग रहे हैं अबोजर मेघानी को, ठीक है। तो अबोजर मेघानी को आप लोग लेके चलिए, इनका साथ कौन देगा यहाँ पे, तुंगदराई देंगे, ठीक है। तुंगदराई अगर खेलेंगे तो मेरे हिसाब से यहाँ पे प्रदीप नरवाल मेनली शिकार करने की कोशिश करेंगे तुंगदराई को, लेकिन इनको थोड़ा सा अबोजर मेघानी से बचना पड़ेगा। फिर लेफ्ट कवर पे अमित है, अमित का फॉर्म भी देखोगे तो ठीक ठाक चल रहा, अमित और यहाँ पे अबोजर मेघानी से बचना होगा, तुंगदराई को टारगेट करना पड़ेगा प्रदीप नरवाल और श्रीकांत यादव को, तभी इनको पॉइंट मिल सकते हैं। लेकिन मुझे जहां तक लगता है कि अबोजर मेघानी इस बैटल में जीतने वाला है, क्योंकि फॉर्म काफी तगड़ी चल रही अबोजर मेघानी की, ठीक है। एकमात्र राइट रेडर जो यूपी योद्धा का है सुरेंद्र गिल, ये जाएगा फ्रेंड्स लेफ्ट साइड में सामने वाली टीम के, और लेफ्ट साइड में आपको पता है कौन मिलने वाला है इनको, रन सिंह, ठीक है। तो रन सिंह के बारे में तो आपको ऑलरेडी मैं बता चुका कितनी अच्छी फॉर्म से गुजर रहे, तो काफी दिक्कत आने वाले है सुरेंद्र गिल को भी रन सिंह के सामने से पॉइंट निकालना, क्योंकि ये बंदा बहुत तगड़ा बैक होल्ड, एंकल होल्ड और जो भी मतलब स्किल होती है ना एक डिफेंडर में, सारे के सारे इंक्लूड है रन सिंह के ऊपर, ठीक है। तो रन सिंह के सामने सुरेंद्र गिल को भी दिक्कत आने वाली, तो हो सकता है तीन चार बार रन सिंह यहाँ पर टैकल कर ले सुरेंद्र गिल को, लेकिन फिर भी सुरेंद्र गिल जिस तरीके से फॉर्म से गुजर रहे तो मेरे हिसाब से यहाँ पर पॉइंट लेके आ सकते हैं, इजिली सुपर टेन वगैरह भी कर लेंगे, लेकिन रन सिंह भी इनको इतने इजिली यहाँ पे पॉइंट नहीं देंगे, यानी कि जो मेनली सुरेंद्र गिल को टारगेट करना पड़ेगा, इनको जो रेड करनी पड़ेगी ना फ्रेंड्स, राइट से जाएंगे तो लेफ्ट साइड जाएंगे, लेफ्ट से राइट को इनको रेड करनी पड़ेगी, ठीक है, तब जाके इनको अच्छे पॉइंट मिल सकता है। अदरवाइज यहाँ पर देखोगे आप लोग रण सिंह के सामने पॉइंट निकालना बहुत ज़्यादा टफ होने वाला है, ठीक है। इनका साथ देंगे यहाँ पे अमित जो कि ठीक ठाक फॉर्म में चल रहे हैं, और यहाँ पे बात करूंगा थोड़ा सा ये शिकार बना सकते हैं तुंगा दराई को, ठीक है, यानी कि ये जब मैं कह रहा हूँ ना लेफ्ट से राइट को रेड करेंगे सुरेंद्र गिल, तुंगा दुराई को ये शिकार बना सकते हैं, तब जाके इनको अच्छे पॉइंट यहाँ पे मिलने के चांसेस लग रहे हैं, ठीक है। तो फ्रेंड्स हम लोगों ने अभी तक क्या क्या देखा, हम लोगों ने यहाँ पे एक एक प्लेयर का पोजीशन, स्टैट्स और जिसको इसका अभी रिसेंट फॉर्म चला, सारी की सारी चीजें देखी, और प्लेयर बैटल को भी हम लोगों ने काफी डीपली यहाँ पे समझ लिया, ठीक है। अब हम लोग यहाँ पे सिंपली जो हमारी टीम बन गई आज की, उससे हम लोग यहाँ पे देख लेते हैं, लेकिन उससे पहले आप सभी लोगों से कहूंगा कि हमारी जो फाइनल टीम रहेगी वो आपको मिलेगी टेलीग्राम के ऊपर, जिसका लिंक आपको वीडियो के नीचे फर्स्ट के में पिन किया मिल जाएगा। वहां से जाके आप लोग टेलीग्राम को ज्वाइन कर सकते हो, या फिर आप लोग टेलीग्राम पे जाकर सर्च भी कर सकते हो at the rate fantasy factor. लगभग फ्रेंड्स आपको यहाँ पे इक्कीस हज़ार दो सौ से ज़्यादा मेंबर्स आपको मिल जाएंगे, तो यही वाला चैनल आपको ज्वाइन करना है, ठीक है। अब हम चलेंगे सीधा ड्रीम के ऊपर, जो हमारी टीम बन गए उसे हम लोग यहाँ पे देख लेते हैं, लेकिन फाइनल टीम जो रहेगी वो आपको टेलीग्राम के ऊपर मिलेगी, तो टेलीग्राम को आप लोग जरूर से ज्वाइन कर लेना, वहां पे आपको छह ग्रैंड की टीमें भी मिलने वाली है। तो फ्रेंड्स आप लोग देख सकते हो अभी के लिए जो हमारी टीम बन के कुछ इस तरीके से बन गए, जहां पे मनिंदर सिंह को मैंने कैप्टनसी, वाइस कैप्टनसी मैंने यहाँ पे सुरेंद्र गिल को दी है। अगर आप लोग डिफेंस में जाना चाहो तो दो बहुत शानदार ऑप्शन आपके पास अवेलेबल है, ठीक है। नितेश कुमार यहाँ पे रण सिंह, दोनों के दोनों काफी शानदार चॉइस है, थोड़ा सा अलग से चॉइस है ये, लेकिन मैं कहूंगा कि अगर आप लोग जाना चाहो ग्रैंड लीग के ऊपर तो इन दोनों पर थोड़ा सा ज्यादा फोकस करने की आप लोग कोशिश करना, ठीक है। तो अभी के लिए जो टीम है वो कुछ इस तरीके से फाइनल टीम टेलीग्राम के ऊपर अपडेट कर दूंगा। तो अगर आप अब जाके आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को एक लाइक आप लोग जरूर से कर देना, पहली बार चैनल तक पहुंचे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मैं मिलूंगा फ्रेंड्स आप लोगों से अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी लोगों को इस मैच का बहुत सारा गुड लक।